मॉर्निंग बच्चों, आज हम जीव विज्ञान का जो Chapter 2 है वो स्टार्ट करेंगे। Chapter 2 और चैप्टर नेम जो है वो है ऊपर लिखा हुआ है जीव जगत का वर्गीकरण। ठीक है, जीव जगत वर्गीकरण का आज ये पार्ट 1 है। चैप्टर जो 1 था वो आपको पढ़ा दिया गया था, Chapter 2 आज से स्टार्ट किया जा रहा है। ठीक है, काफ़ी दिन से आपकी क्लास नहीं हो पाई है तो आज से आपकी क्लास भी स्टार्ट कर दी गई है। ठीक है, तो जीव जगत का जो वर्गीकरण है पार्ट 1, उसका आज हम उसमें केवल हमने 5 ही क्वेश्चन लिए, शायद ये 4 ही हों। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं, क्लास पे चलते हैं। तो चलिए क्लास पे चलते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है क्या, क्योंकि यहाँ पे समझाना मतलब उस तरह से अगर किया जाए तो नहीं बन पाएगा। इस तरह से आपको क्वेश्चन में ही पूरा लिख के बताया गया है। ठीक है, यहीं पे आपको समझा भी दिया जाएगा, क्वेश्चन के साथ साथ आपको समझा भी दिया जाएगा। ठीक है, और आप लोग इसको नोट भी कर लीजिए, आपका सब्जेक्ट भी कंप्लीट होता जाएगा। तो चलिए चैप्टर नेम देखिए, बाल बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, इंग्लिश में इसको बोलते हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, और इसका जो हिंदी में है तो जीव जगत का वर्गीकरण। जीव जगत का वर्गीकरण का जो पहला नंबर क्वेश्चन है उसको पढ़ लीजिए। पहला नंबर क्वेश्चन क्या है? पहला नंबर क्वेश्चन है वर्गीकरण की पद्धतियों में समय के साथ आए परिवर्तनों की व्याख्या कीजिए। जो वर्गीकरण आपने पीछे पढ़ा था, किया था जीव जगत, तो इस कह रहा वर्गीकरण जो किया गया था कि उनकी पद्धतियों में समय के जो, जो साथ परिवर्तन आए उनकी, उनके बारे में आज हमें चर्चा करनी है कि कैसे परिवर्तन आए और किस तरह के परिवर्तन आए, किस तरह से उसमें परिवर्तन हुए, उसी की आज हमको व्याख्या करनी है। तो चलिए चल पढ़ते हैं और देखते हैं क्या समय के साथ परिवर्तन हुआ है। तो देखिए आंसर, आंसर पे चलते हैं पहले। तो आंसर है हमारा कि वर्गीकरण पद्धति, क्लासिफिकेशन सिस्टम। ठीक है, वर्गीकरण पद्धति जीवों को उनके लक्षणों की समानता और असमानता के आधार पर समूह तथा उपसमूहों में व्यवस्थित करने की प्रक्रिया। जो वर्गीकरण जो पद्धति होती है वो जीवों को उनके लक्षणों की समानता, ठीक है, जैसे जीवन जिस तरह से जीव जो होते हैं जिस तरह के लक्षण दर्शाते हैं, ठीक है, तो उनकी जो समानता और असमानता होती है, ठीक है, हम देखेंगे कि कोई जो जीव है उसके बाल है उसके शरीर में तो उसके भी शरीर में बाल है, या उसके लंबे नाखून है तो उसके लंबे नाखून है, उसके जो मुंह है वो निकला हुआ है तो उसका भी मुंह निकला हुआ है, ठीक है, इस तरह से ये समानताएं पाई जाती हैं। ठीक है, और असमानताएं पूछें कि अगर एक के जो है बाल नहीं है शरीर पे, एक के बाल है, तो ये असमानता हो गई। तो देखिए जो उनके लक्षणों में समानता और असमानता पाई जाती है उसी के आधार पे हम समूह और उपसमूहों में व्यवस्थित करने की ये प्रक्रिया होती है। ठीक है, प्रारंभिक पद्धतियां कृत्रिम थी, पहले जो जो पहले की पद्धतियां थी वो कृत्रिम थी, उसके पश्चात प्राकृतिक तथा जातवृत्तीय वर्गीकरण पद्धतियों का विकास हुआ। ठीक है, तो पहला स्टेप हम पढ़ेंगे कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति जो कि पहले थी। ठीक है, तो कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति थी कैसे, तो इसको इंग्लिश में बोलते हैं आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन सिस्टम। ठीक है, चलिए कृत्रिम वर्गीकरण पद्धति को पढ़ते हैं कि ये किस प्रकार की पद्धति थी। तो इस प्रकार के वर्गीकरण में वर्षी लक्षणों या पुमंग, पुमंग पुंकेसर को बोलते हैं, ठीक है, जो फूल होता है उसमें पुंकेसर होता है, पुमंग होता है। इस प्रकार के वर्गीकरण में वर्षी लक्षणों या पुमंग के आधार पर पुष्पी पौधों का वर्गीकरण किया गया है। कैरोलस लीनियस ने पुमंग के आधार पर वर्गीकरण प्रस्तुत किया था, परंतु कृत्रिम लक्षणों के आधार पर किए गए वर्गीकरण में जिन पौधों के समान लक्षण थे उन्हें अलग-अलग तथा जिनके लक्षण असमान थे, जो पुष्प समान लक्षण दर्शाते थे उनको एक साथ और जो पौधे असमान थे उनको अलग-अलग कर दिया गया था, उन्हें एक ही समूह में रखा गया था। यह वर्गीकरण की दृष्टि से सही नहीं था। ये वर्गीकरण आजकल प्रयोग नहीं होते हैं, ठीक है। देखिए इनमें जिन पौधों के समान लक्षण थे उनको अलग-अलग और जिनके असमान थे उन्हें एक ही समूह में रख दिया गया था। तो ये जो वर्गीकरण की दृष्टि से था ये सही नहीं थी था, तो ये वर्गीकरण आजकल प्रयोग नहीं किए जाते हैं। अब दूसरा आते हैं, दूसरा प्राकृतिक वर्गीकरण पद्धति क्या होती है। तो प्राकृतिक वर्गीकरण पद्धति क्या होती है कि प्राकृतिक वर्गीकरण पद्धति में पौधों के संपूर्ण प्राकृतिक लक्षणों को ध्यान में रख के उनका वर्गीकरण किया जाता है। उनके संपूर्ण, उनके सारे जो प्राकृतिक लक्षण होते हैं उनको देखा जाता है, ठीक है। पौधों की समानता निश्चित करने के लिए उनके सभी लक्षणों, विशेषता पुष्प के लक्षणों का अध्ययन किया जाता है। इसके अतिरिक्त पौधों की आंतरिक संरचना जैसे शारीरिकी, भ्रूणकी एवं फाइटोकेमिस्ट्री आदि को भी वर्गीकरण में सहायक माना जाता है। आवृत बीजियों का प्राकृतिक लक्षणों पर आधारित वर्गीकरण जॉर्ज बेंथम तथा जोसेफ डाल्टन हुकर द्वारा सम्मिलित रूप से प्रस्तुत किया गया, जिसे उन्होंने जेनरा प्लेटनम नामक पुस्तक में प्रकाशित किया। यह वर्गीकरण प्रायोगिक कार्यों के लिए अत्यंत सुगम तथा प्रचलित वर्गीकरण है। अब हम तीसरे स्टेप में पढ़ते हैं कि तीसरा हमारा क्या था, तो तीसरा हमारा था जाति वृत्ति वर्गीकरण पद्धति, ठीक है। ये तीनों वर्गीकरण की पद्धतियां थी, तो हम जाति वृत्ति वर्गीकरण वर्गीकरण पद्धति पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसको बोलते क्या है, तो इसको बोलते हैं फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन सिस्टम। तो इसके अंदर पढ़ते हैं, इस प्रकार के वर्गीकरण में पौधों को उनके विकास और अनुवांशिक लक्षणों को ध्यान में रखकर, ठीक है, इसमें जो वर्गीकरण किए गया वो उनके विकास और अनुवांशिक लक्षणों को देख के किया गया, ठीक है। अनुवांशिक लक्षणों को ध्यान में रखकर वर्गीकृत किया गया है। विभिन्न कुलों एवं वर्गों को इस प्रकार व्यवस्थित किया गया है जिससे उनके वंशानुक्रमण का ज्ञान हो। इस प्रकार के वर्गीकरण में यह माना जाता है कि एक प्रकार के टैक्सा का विकास एक ही पूर्वजों से हुआ है। वर्तमान में हम अन्य स्रोतों से प्राप्त सूचना को वर्गीकरण की समस्याओं को सुलझाने में प्रयुक्त करते हैं, जैसे कंप्यूटर द्वारा अंक और कोड का प्रयोग ये करते हैं और क्रोमोसोम्स का आधार रासायनिक अवयवों का भी उपयोग पादप वर्गीकरण के लिए आजकल किया जा रहा है। तो ये था जातवृत्ति वर्गीकरण, ठीक है। तो क्वेश्चन में हमने पढ़ लिया तीनों वर्गीकरणों के, कृत्रिम वर्गीकरण क्या था, प्राकृतिक वर्गीकरण क्या था और जातवृत्ति वर्गीकरण क्या था जो हमें पढ़ना था, ठीक है। दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया है कि निम्नलिखित के बारे में आर्थिक दृष्टि से दो महत्वपूर्ण उपयोगों को आपको लिखना है, ठीक है। वो देख लेते हैं कौन कौन से हैं। पहला है परपोषी बैक्टीरिया और दूसरा है आद्य बैक्टीरिया। इन दोनों के दोनों के ऊपर हमें दो उपयोग, जो इनके दोनों के महत्वपूर्ण दो उपयोग होते हैं उनको लिखना है जो आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण हो, ठीक है। तो चलिए इनके उपयोगों को देख लेते हैं। देखिए परपोषी बैक्टीरिया के पहले देख लेते हैं। परपोषी बैक्टीरिया को क्या बोला जाता है, तो परपोषी जो बैक्टीरिया उसको बोलते हैं हेट्रोट्रोफिक बैक्टीरिया, ठीक है। अब देखिए इसको पढ़ लेते हैं कि इसके दो उपयोग कौन-कौन से हैं। तो पहला देख लेते हैं, परपोषी बैक्टीरिया का जो उपयोग होता है दूध से दही बनाने में किया जाता है, ठीक है। परपोषी जो बैक्टीरिया का उपयोग होता है कहाँ पे किया जाता है, तो इसका उपयोग किया जाता है दूध से दही बनाने, प्रतिजीवी उत्पादन में भी इसका उपयोग किया जाता है तथा लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में किया जाता है। तो इसका प्रयोग कहाँ कहाँ पे किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाता है दूध से दही बनाने में, प्रतिजैवी जो प्रतिजीवी होते हैं उनके उत्पादन में तथा लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण में किया जाता है, ठीक है। तो ये परपोषी बैक्टीरिया के दो उपयोग थे आर्थिक दृष्टि से, ठीक है। अब चलिए आद्य बैक्टीरिया के भी दो उपयोग पढ़ लेते हैं। तो देखिए आद्य बैक्टीरिया का जो पहला उपयोग है वो गोबर गैस का निर्माण में किया जाता है, ठीक है। आद्य बैक्टीरिया का जो उपयोग है गोबर गैस के निर्माण में किया जाता है और इसका जो दूसरा उपयोग है वो खानों में किया जाता है, ठीक है। खानों में भी आद्य बैक्टीरिया का उपयोग किया जाता है। तो ये इसके दो उपयोग थे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को पढ़ लेते हैं, जो भी स्मॉल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में बोला गया है डाई एटम की कोशिका भित्ति के क्या लक्षण है, ठीक है। हमको बताना है कि डाई एटम की कोशिका भित्ति के क्या लक्षण हैं। डाई एटम की कोशिका भित्ति में सिलिका पाई जाती है, ठीक है। डाई एटम की जो कोशिका भित्ति होती है इसमें क्या पाया जाता है, तो उसमें सिलिका पाई जाती है। कोशिका भित्ति दो भागों में विभाजित होती है, ऊपर की एपिथिका तथा नीचे की हाइपोथिका, ठीक है। ऊपर की क्या बोलते हैं, तो ऊपर का जो भाग होता है उसको बोलते हैं एपिथिका, ठीक है, और जो नीचे का जो भाग होता है इसको बोलते हैं हाइपोथिका।
ठीक है, तो हाइपोथिका दोनों साबूदानी की तरह लगे होते हैं, ठीक है, साबूदानी की तरह लगे होते हैं। डाइटम की कोशिका भित्तियां एकत्र होकर डाई एटोमेसियस अर्थ बनाती है, ठीक है, दोनों क्या करती हैं मिलकर डाई एटोमेशियस अर्थ बनाती हैं, ठीक है, तो ये इनके लक्षण हैं, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर जो फोर हमारा है वो क्या है, शैवाल पुष्पन तथा लाल तरंगे, ठीक है, शैवाल पुष्पन, ठीक है, एल्गल ब्लूम और लाल तरंगे रेड टाइड्स क्या दर्शाती हैं, तो ये क्या दर्शाती हैं उसको हमको बताना है। तो चलिए पढ़ते हैं। शैवालों की जो प्रदूषित जल में अत्यधिक वृद्धि शैवाल पुष्पन कहलाती है। जो शैवालों की जो प्रदूषित जल में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है, ठीक है, अत्यधिक वृद्धि होती है, तो उसको हम लोग बोलते हैं शैवाल पुष्पन। क्या बोलते हैं? शैवाल पुष्पन बोलते हैं। यह मुख्य रूप से नीली नीली हरी शैवाल द्वारा होती है, ठीक है। डायनोफ्लैजिलेट्स जैसे गोने गोनियुलेक्स, ठीक है, गोनियुलेक्स के तीव्र गुणन से समुद्र के जल का लाल होना, ठीक है, जब डायनोफ्लैजिलेट्स जो ये होता है और गोनेयुलेक्स, ठीक है, इन तो, जब इन दोनों का आपस में गुणन होता है, तीव्र गुणन होता है, तो ये समुद्र के जो जल का लाल हो जाता है रंग, वही क्या कहलाता है, लाल तरंगे कहलाता है। तो ये था कि शैवाल पुष्पन और लाल तरंगे क्या दर्शाता है। तो शैवाल पुष्पन प्रदूषित होना जल का दर्शाता है और लाल तरंगे जो डाइनोफ्लैजिलेट्स और गैनोयूलेक्स के तीव्र गुणन को तीव्र गुणन को दर्शाता है। क्वेश्चन नंबर फाइव को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है हमारे पास, तो क्वेश्चन नंबर फाइव है कि वायरस से वायराइड कैसे भिन्न है। तो हमें दोनों में अंतर बताना है कि वायरस से जो होता है, वायरस से जो होता है वायराइड किस प्रकार से भिन्न है, दोनों में अंतर क्या है, ठीक है। तो चलिए पढ़ लेते हैं कि वायरस तथा वायराइड में निम्नलिखित अंतर पाए जाते हैं। पहले पढ़ते हैं वायरस। तो पहले वायरस क्या होता है, यह न्यूक्लियोप्रोटीन का बना होता है। जो वायरस होता है ये किसका बना होता है, तो ये न्यूक्लियोप्रोटीन का बना होता है। वायराइड की अगर हम बात करते हैं पहले नंबर पर, तो यह आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड का बना होता है। दूसरे नंबर पर अगर वायरस के बारे में बात करते हैं तो इसमें न्यूक्लिक अम्ल, डीएनए तथा आरएनए हो सकता है। अगर वायराइड की बात करें तो वायराइड में केवल आरएनए पाया जाता है, उसमें डीएनए की उपस्थिति नहीं होती है, ठीक है।
तीसरे नंबर में अगर वायरस की बात करें तो तीस जो वायरस होता है उसमें प्रोटीन का कवच पाया जाता है। किस तरह का कवच पाया जाता है? प्रोटीन का कवच होता है ऊपर से। लेकिन वायराइड जो होता है इसमें प्रोटीन का कवच अनुपस्थित होता है, ठीक है। और वायरस जो होता है इसका आकार बड़ा होता है और वायराइड जो होता है इसका आकार छोटा होता है। अगला नंबर जो हम फाइव नंबर पढ़ेंगे कि वायरस सभी जीवों को संक्रमित कर सकते हैं। जो वायरस होते हैं वो सभी जीवों को संक्रमित कर सकते हैं, लेकिन जो वायराइड है ये केवल पौधों को संक्रमित करते हैं। जो वायराइड है ये केवल पौधों को ही संक्रमित कर, संक्रमित करते हैं, अन्य जीवों को नहीं, ठीक है। तो ये जो अंतर थे फाइव वो हमने मतलब पढ़ लिए वायरस और वायराइड के बाद में। तो हमने केवल यहाँ पे फाइव ही क्वेश्चन लिए थे। तो ये थे आपके इस चैप्टर के फाइव क्वेश्चन। अगले आपको फाइव क्वेश्चन भी कल की क्लास में मिल जाएंगे, ठीक है।